YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
इसके अलावा जो मेहमान जुड़ चुके हैं उनका परिचय हम करा देते हैं। पहले से ही लगातार चर्चा चल रही है। सतबीर सैनी साहब इनेलो से जुड़ चुके हैं हमारे साथ, साथ ही जेडी सिंह साहब भी कांग्रेस की ओर से जुड़ चुके हैं। कमलकांत गौरी साहब हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, संपादकीय सलाहकार। इसके अलावा हमारे साथ भाटीवाल साहब जुड़े हुए हैं एलएसपी से, और साथ ही बीजेपी की बात करें वीरेंद्र राणा जी हैं, और बात करें विद्या अलंकार जी जो कि पॉलिटिकल एक्सपर्ट है, अपनी राय देंगे। और दिलबाग नैन साहब, दिलबाग नैन साहब आपसे सवाल होगा, कहाँ जेजेपी थी आगे, कहाँ पीछे हो गई? ये तो निराशाजनक प्रदर्शन कहेंगे।
देखिए, निराशाजनक प्रदर्शन तो नहीं अभी कहेंगे, क्योंकि अभी हमारे को उम्मीद है पांच राउंड तक।
पांच राउंड तक
ठीक है, मैं मानता हूं कि पहले दो तीन राउंड में हम आगे रहे हैं, अभी दो राउंड जो हैं ये शहर के हैं। पर इसमें मैंने एक चीज़ देखी है कि भी जो उम्मीद थी कांग्रेस की कि भी कांग्रेस पता नहीं क्या कर पाएगी, पर कांग्रेस बिल्कुल ही पिछड़ती जा रही है। और जो कांग्रेस का वोट है वो भी मुझे लगता है
कांग्रेस को हराना आपका मकसद था क्या? वैसे जो दूसरे नंबर पर आ जाए।
हमारा मकसद पहले नंबर पे था, पर हमारा मकसद जो पहले नंबर पे था उसकी वोट कैलकुलेशन जो थी वो कांग्रेस का वोट भी था मार्केट में, लेकिन कांग्रेस का वोट मिला नहीं है कांग्रेस को।
कांग्रेस का वोट नहीं मिला कांग्रेस को। इतने बड़े नेता जींद उपचुनाव से उन्होंने शुरुआत, माफ कीजिएगा, उपचुनाव से शुरुआत की थी रणदीप सुरजेवाला ने। आज जींद उपचुनाव में जब कूदे मैदान में पहली बार में लगा कि टक्कर क्या देंगे, ये तो जीत ही जाएंगे, लेकिन अब क्या हुआ?
देखिए, ऐसा है, ये जैसे हम कहते हैं कि किसी को के बहुत कद्दावर नेता हैं, कद्दावर वो इसलिए हैं क्योंकि वो जनता के बीच में रहते हैं और जनता का काम करते हैं।
राहुल गांधी, राहुल गांधी के साथ रहते हैं इसलिए बड़े नेता माना जाता
देखिए, राहुल गांधी के साथ तो सारी कांग्रेस है और राहुल गांधी का चेहरा ही एक आम सिपाही का चेहरा और राहुल गांधी का चेहरा भी एक ही चेहरा है। मैं एक बात स्पष्ट कर देनी चाहूँगा कि जैसे अभी जो ये चुनाव का माहौल है, सभी को पता है कि भारतीय जनता पार्टी आज पावर में है, उनके पास सरकार की सपोर्ट है।
है। ईवीएम,
देखिए, ईवीएम की बात नहीं मैं कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि सरकारी तंत्र का बहुत जगह प्रयोग होता, होता है और वो सब स्पष्ट भी है। मैं जींद गया था, जींद में आपने देखा कि इन्होंने चार साढ़े चार साल में कोई विकास नहीं किया और अभी आकर के इन्होंने वहाँ सीवरेज के लिए पाइपलाइंस घेर दी और सारा कुछ किया, तो लोगों को लुभाने के लिए उन्होंने काफ़ी प्रयत्न किया है सरकारी तौर पे। दूसरी बात रही जेजेपी की, तो जेजेपी अकेली चुनाव नहीं लड़ रही है। जैसे भारतीय जनता पार्टी सरकार की सपोर्ट ले रही है, वैसे जेजेपी आम आदमी पार्टी की सपोर्ट ले रही है। तो इस सारे
आप सिर्फ इतना बताइए कि जो भी रिजल्ट अभी तक आ रहे हैं उसके पीछे जो है कारण क्या है, पिछड़ते क्यों जा रहे हैं आप?
मैं वही मैं वही उसी पे आ रहा हूं। मैं देखिए देखिए ऐसा है, ये आप इसको पिछड़ना, आप आप अपनी भाषा में इसको जो मर्जी कह सकते हैं, परंतु हम उसमें ये देख रहे हैं कि जींद को जिस हिसाब से गढ़ माना जाता था चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का, या गढ़ माना जाता था नॉन कांग्रेस का, वहां पे कांग्रेस 25 परसेंट, बाईस तेईस परसेंट वोट अकेला दल मजबूती से खड़ा होकर के लेके जा रहा है। तो मैं ये नहीं मानता हूं कि हमारा वोटर उसमें टूटा।
संतुष्ट है क्या आप इस प्रदर्शन से?
संतुष्ट तो नहीं है, आ, आने वाले समय में और भी हम आ, काम करेंगे और अभी तो अभी रिजल्ट आना बाकी है और उम्मीद सबको है कि आ, आना आने वाले जो समय में बढ़िया होगा।
सैनी साहब, सैनी साहब ये तो नहीं सोचा होगा। ठीक है, जमानत जब्त वाली बात हो रही थी उससे पहले, जब चुनाव के नतीजे आ भी नहीं रहे थे।
नहीं देखिए, लोकतंत्र है, इसमें हार जीत तो हमेशा होती है, इसमें कोई बात नहीं। जो जनता का मत होता है वो उसका हम स्वागत करते हैं। लेकिन चुनाव में जो डिफरेंट जो परिस्थितियाँ होती हैं जिसकी वजह से कोई पिछड़ने की बात आई है, कहीं मिसलीडिंग जो सर्वे करवाए गए जो इलीगल थे, जिनकी हमने इलेक्शन कमीशन में शिकायतें भी दी हैं, उसमें टोटल टीवी का भी था और एक हरियाणा टीवी का भी था और और भी बहुत सारी और भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनकी वजह से, जैसे अभी जी, जीपी सिंह साहब ने भी कहा, सत्ता का जिसके पास होती है, का, सरकार जो होती है, वो बहुत सारे बहाने की बात नहीं, हमेशा उपचुनाव तो उपचुनाव हमेशा नहीं नहीं
ये बहाना अच्छा है क्या? अगर आप कोई बढ़ रहा है तो बिल्कुल आप कहिए। पहले आप कहते हैं लोकतंत्र में स्वीकार करते हैं हम ये चीजें,
नहीं वो तो ठीक है, हम अभी भी उसको
अब आप कहने सत्ता का दुरुपयोग किया है,
वो हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं।
कैसे हुआ है?
वो मैं देखिए, मेरी देखिए, साढ़े मैं बताता हूँ, साढ़े चार साल तक कुछ नहीं हुआ और जैसे उनका ध्यान तो उनको पता था by election हुआ, उसी टाइम से इन्होंने शुरुआत दिखाई दिया सारा कुछ और वो सबको दिखाई देता ग्राउंड पे, रोडों की कारपेटिंग हुई रातों रात, ये कुछ हो रहा।
अगर वो सीवरेज डाल भी रहे हैं तो क्या गलती है? कांग्रेस और इनेलो दोनों कहेंगे कि सत्ता का दुरुपयोग किया। अब ये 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 कारण है क्या?
इसमें ऐसी बात
देखिए देखिए आप इस इस बात पे ये मत कहिए कि सत्ता का दुरुपयोग है। हम कह रहे हैं सत्ता का,
सतबीर सैनी साहब कह रहे हैं, आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं।
नहीं, मैं नहीं
देखिए सुनिए, सत्ता का लुभाना लुभावने लोगों को भर्तियों के लिए कहना, आप आप आपके सामने है कि साढ़े चार साल में हरियाणा सरकार ने भर्ती नहीं की, अब आकर के वो कहते हैं कि हम इतने कर्मचारी इस डिपार्टमेंट में लगाएंगे, इतने इसमें लगाएंगे।
ठीक है, एक सवाल मैं लूंगा आपसे इसी बात पर, क्योंकि आपका भी गढ़ रहा है जींद उपचुनाव। देखिए कैसे कैसे आरोप लगा रहे हैं आप पर।
उनके पास कोई चारा नहीं ना। मैं कांग्रेस के माननीय प्रवक्ता जी से कहेंगे अपनी नॉलेज को अपडेट करें। इन्होंने जो कहा कि नौकरियां नहीं लगवाई, मुझे लगता है जितनी कांग्रेस ने दस साल में लगवाई थी उससे ज्यादा हम लगवा चुके हैं। और और और
नहीं, उनका कहना एकदम से आपने जो समस्या है उनका निजात दिलाने के लिए अब काम किया, साढ़े चार साल से कुछ नहीं किया।
ये इन, इनका ज्ञान अधूरा है। आप जींद में जाके देखिए, जनता त्राही त्राही थी वहां पे।
देखा है सर, सड़कें तो टूटी हुई अभी भी थी वहां पे।
मेरी बात मैं आपको फिर कहूंगा कि साठ साल का जितना बड़ा जो डैमेज था, दस साल भाई साहब की सरकार रही, उससे पहले इनेलो की सरकार रही, इनेलो का गढ़ रहा, कोई पूछने वाला उनसे पूछे भी आपने किया क्या वहां पे?
आप जींद में मुझे पांच काम गिनवा दें, मैं मैं इनको ये कहना चाहता हूं कि आप मेरे को
आप
पांच, पांच काम गिनवा दे, पांच काम गिनवा दे, लगातार अपडेट तो दे रहे हैं लेकिन काम भी गिनवा दे।
मुझे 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 इनको
हुड्डा साहब कहते हैं गिनवा दे, आप कह रहे हैं पांच गिनवा दे, पांच पर आ गए आप।
मुझे मुझे इनको सफाई देने की जरूरत नहीं।
ये सिर्फ बातें हैं और इन्हीं बातों में इन्होंने लोगों को फंसाया है।
ये जनता जनता तय करती है। प्रजातंत्र में सबसे बड़ा पैमाना जनता होती है। जनता ने हमें जितवाया और जनता ही जितवाएगी आने वाले चुनाव में।
भाटी, भाटीवाल साहब पाँचवें नंबर पर है। आप तो कह रहे थे एक तरफा जीत होगी।
बिल्कुल एक तरफा होगी।
अभी भी
देखिए बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है अभी तो पाँच राउंड की जो है
कहा जा रहा था कि जो बीजेपी को नुकसान पहुंचाएगी वो एलएसपी पहुंचाएगी, लेकिन ऐसा भी नहीं होता दिखाई दे रहा।
हम पहुँचाने के लिए खड़े नहीं हुए हैं ना चुनाव लड़ने के लिए खड़े हुए हैं और हमारा जो वोट बैंक है वो हर जगह
वीर सैनी साहब तो कह रहे हैं चले ठीक है लोकतंत्र में स्वीकार करते हैं, वो तो अभी से स्वीकार करने के लिए राजी हैं, आप तो उनसे पीछे हैं।
ऐसा है कमल भाई जी जो भी जनता जनार्दन का फैसला होगा वो सिर माथे होगा पर अभी इस फैसला आने तो दीजिए ना।
आ गया फैसला तो भाटी साहब ही होते आपने थोड़ी करेगा।
अभी अब अभी जो है आठ राउंड आठ राउंड।
आ रहा है, धीरे धीरे आ रहा है। विद्यालंकार जी कांग्रेस की बात करेंगे, रणदीप सुरजेवाला की देश में बात हो रही थी, उसकी वजह से ही नजरें हैं देश में जींद उपचुनाव को लेकर। ये बताइए राहुल गांधी ने गलती तो नहीं कर दी?
नहीं, राहुल गांधी ने गलती नहीं की रणदीप सुरजेवाला को उतार के, इनसे बेहतर कैंडिडेट हो भी नहीं सकता था जो इन्होंने मेहनत की है। लेकिन कांग्रेस के जो बाकी धड़े हैं, अगर वो भी सुरजेवाला जी के साथ आते तो रिजल्ट कुछ और होता।
यानी आप कह रहे हैं कि हुड्डा, शैलजा, किरण चौधरी,
मैं एक और बात आपको, एक ये, ये सारे लोग, ये सारे लोग होते और पूरे चुनाव के दौरान वहाँ रहते तो रिजल्ट है ना और बेहतर होता। देखिएगा, भारतीय जनता पार्टी अगर जीतती है तो दो दलों की दुआएँ कबूल होंगी। एक तो इनेलो की दुआएँ, क्योंकि इनेलो नहीं चाहती जेजेपी जीते, तो वो कहते बीजेपी जीते तो ये होगा भाई सरकार का इलेक्शन होता है। और यही दुआएँ जो कांग्रेस के दूसरे धड़े हैं उनकी भी कबूल होंगी कि रणजीत जीता तो समीकरण कुछ और होते कि चुनाव आने वाले हैं, वहाँ मुश्किलें पेश आती। मैं तो दो दिन पहले।
चलिए कमलकांत गौरी साहब के पास चलते हैं। कमलकांत गौरी साहब ठीक है आएंगे सर आपके पास, एक सेकंड में आएंगे, लेकिन कमलकांत गौरी साहब फिलहाल जानकारी भी आप दीजिए कि ये जो रिजल्ट अभी तक आए हैं वो क्या बता रहे हैं, क्या बीजेपी वाकई में जीत की ओर आगे बढ़ती दिखाई दे रही है फिलहाल?
देखिए, निश्चित रूप से बीजेपी जीत की ओर बढ़ रही है, ये तो सब मान रहे हैं। और जैसे ही शहर का वोट खुला है, चौथे राउंड में सिर्फ दो ही बूथ थे शहर के, और उन दो ही बूथों पर इतना वोट मिल गया कि बीजेपी जो है वो जेजेपी से आगे हो गई। और जो अभी पांचवें राउंड के रिजल्ट अभी तक जो आ रहे हैं उसमें से लगभग एक तरफा बीजेपी को वोट मिल रहा है। तो जो ओवरऑल ट्रेंड जो दिख रहा है वो ये दिख रहा है कि शहर में बीजेपी काफ़ी ज़्यादा मजबूत स्थिति में है और कांग्रेस की ये उम्मीद जो कि शहर में हमें वोट मिलेगा वो पूरी होती अभी नहीं दिख रही है, क्योंकि शहर में दिग्विजय जो है वो कांग्रेस से ज़्यादा वोट ले रहे हैं। तो रणदीप सुरजेवाला कहीं भी खड़े नजर नहीं आ रहे हैं।
यानी आपको लगता है कि आप पिछड़ ही जाएंगे वो?
मुझे लगता है कि कांग्रेस का ये जो मूव था राहुल गांधी का वो काफ़ी बूमरैंग कर गया है। वो पहले ही मालूम था, पहले कहा गया था, उनको सीएम के रूप में प्रोजेक्ट किया गया, उनकी पर्सनल इमेज जो है वो स्टेक पे लगाई गई। राहुल गांधी ने अपनी पर्सनल स्टे जो स्टेक है वो उसको स्टेक पे लगाया, अपनी पर्सनल इमेज को। कांग्रेस के सब धड़े वहां गए, इससे ज़्यादा अपेक्षा करना कि वो वहां जाकर रणदीप जी के लिए काम करेंगे, ये तो कांग्रेस में ना होता है ना होता आया है। इतना ही बहुत था उनके लिए कि उन्होंने किया, कहीं सबोटाज नहीं हुआ कांग्रेस में, उसके बाद ये स्थिति बन रही है। तो ये कांग्रेस और मुझे लगता है इसमें जेजेपी के लिए ज़्यादा खतरा है, क्योंकि जेजेपी की तरफ जिस तरह से वोट ट्रांसफ़र हुआ है, वो वोट ट्रांसफ़र पूरा नहीं हुआ है और जो गांवों का जाट समुदाय है वो कहीं बीजेपी की ऑप्शन तलाश रहा है, इस पूरे ट्रेंड में वो भी नजर आ रहा है।
बीजेपी के लिए अच्छे संकेत हैं कह सकते हैं। कोई जानकारी इलेक्शन डेस्क से?
पांचवें रा, राउंड की गिनती है जो पूरी हो चुकी है, जिसमें बीजेपी अठावन सौ वोटों से आगे है और बीजेपी को अब तक इक्कीस हजार इक्कीस हजार बावन वोट मिल चुके हैं, पहले नंबर पे है। और वहीं जेजेपी दूसरे स्थान पे पंद्रह हजार तीन सौ पंद्रह वोटों से है और तीसरे स्थान पे कांग्रेस आठ हजार आठ सौ पाँच वोटों से चल रही है।
आठ हजार वोट सिर्फ, क्या कहेंगे जीडी साहब? ये तो कह ही सकते हैं गलती होगी राहुल गांधी से, जो मिसाइल छोड़ी गई थी वो फुस हो गई।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, नो डाउट इसके अंदर कोई दोराया नहीं है कि रणदीप सुरजेवाला जी एक बहुत ही बेहतर कैंडिडेट रहे हैं और उन्होंने इस चुनाव के अंदर हमने मेहनत भी की है। परंतु ये जो ये जो नहीं नहीं ऐसा सब, सभी पार्टी के हमारे वरिष्ठ नेता सभी एक मंच पे इकट्ठे होकर के सबने ये फैसला लिया था।
विद्यालंकार जी कहते हैं कि अगर साथ दिया होता बाकी नेताओं ने शायद कुछ हो सकता था।
और वो जो देखिए ऐसा है, कांग्रेस के सिंबल पे जब भी कोई व्यक्ति टिकट लेके आता है तो हमारी सारी की सारी कांग्रेस जो है वो एकजुटता होती है और एकजुट होकर के दिखाती है।
हुड्डा साहब इसलिए कहते हैं क्या आप जितवा दीजिए रणदीप सुरजेवाला को, जिनकी गारंटी मेरी। इस, इस तरह की जो शब्दावली का इस्तेमाल जो दीपेंद्र हुड्डा वो कहते हैं कि हुड्डा साहब के आप हाथ मजबूत कीजिए रणदीप सुरजेवाला को जिताकर, ये क्यों नहीं कहते कि रणदीप सुरजेवाला को कांग्रेस को जितवाइए आप, सीधे क्यों नहीं कहते?
देखिए वो एक देखिए, कांग्रेस का जो कैंडिडेट है जब वो जीतता है तो उससे कांग्रेस पार्टी ही जीतती है, कोई व्यक्ति विशेष नहीं जीतता। उससे सदा ये कभी भी आप देख लीजिए, अगर अगर यहाँ रणदीप सुरजेवाला जी जीत हासिल करते हैं तो उसमें कांग्रेस की के खाते में ये सीट जाती है, ना कि किसी व्यक्ति विशेष के।
विद्यालंकार जी कुछ कहना चाहते थे, उनकी बात अधूरी रह गई थी, जी पूरी कीजिए।
कमल जी, मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि दो दिन पहले आपने भी देखा होगा कि हुड्डा साहब के जो समर्थक विधायक हैं गुलाम नबी आज़ाद जी से मिले थे। उन्होंने कहा था कि कमान हुड्डा जी को सौंप दीजिए तो अगले आने वाला चुनाव में हुड्डा जी सरकार बना करके ले आएंगे। मुझे उसी दिन लग गया था इसका मतलब रणदीप जी लूज कर रहे हैं, अदरवाइज ये रिजल्ट आने से पहले उनका मिलने का कोई तुक नहीं था। तो ये सीधा सीधा उन्होंने मैसेज दिया था और उन्हें
गुटबाजी अब भी है कांग्रेस में, ये कह सकते हैं क्या?
नहीं, गुटबाजी तो सारी पार्टियों में होती है, कोई नहीं चाहता। देखो, मुख्यमंत्री के जो दावेदार या जो रहे हैं और जो दावेदार हैं, सीधा सीधा फर्क है। अगर हुड्डा साहब इस चुनाव में जाते, उनकी डिमांड थी, लेकिन उनको डिमांड के बावजूद पूरे चुनाव में वो क्यों नहीं रहे या उनको क्यों नहीं बुलाया गया, तो ये थोड़ा सा मुझे अटपटा लगता है। अगर हुड्डा जी वहाँ प्रेजेंट होते तो रिजल्ट और बेहतर होते, कांग्रेस के लिए सुखद होते।
सतबीर सैनी जी, आपका विधायक था इससे पहले, स्वर्गीय मिड्ढा जी थे, और अब जो है आपकी जो हार है वो करारी हार होने जा रही है, ऐसा भी रिजल्ट फिलहाल तो बताते हैं। अच्छी बात होगी, कुछ उलटफेर हो तो और भी दिलचस्प होगा, लेकिन क्या लगता है कि भविष्य कहीं ना कहीं आपका अंधकार में तो नहीं चला जाएगा जींद उपचुनाव के बाद इनेलो का?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये <clears throat> आप अपने क्लेम कोई भी कुछ कहे उसकी बात अलग होती है। उपचुनाव सीधी सी बात है, हमेशा सरकार का, क्योंकि लोगों को पता है जो काम अभी इन्होंने चालू
इससे पहले इतने उपचुनाव हुए हैं देश में, बीजेपी कहीं नहीं जीती है, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
वो कारण है, वो अलग, वो
केंद्र में तो बीजेपी है, क्या कारण कहेंगे? राजस्थान का जो रामगढ़ है वहां कांग्रेस बढ़त बना रही है, उसको लेकर क्या कहेंगे आप? वहां भी इस तरह का हुआ है कुछ?
हर प्रदेश की वहाँ कांग्रेस गवर्नमेंट है इसलिए, और यहाँ बीजेपी, यहाँ बीजेपी गवर्नमेंट।
ठीक है आपकी बात। उससे पहले यूपी में क्या हुआ फिर? यूपी में क्या हुआ था?
देखिए यूपी में, यूपी में, यूपी में यूपी में एक महागठबंधन, नहीं नहीं बहाना नहीं, यूपी में एक महागठबंधन हुआ था और वो एक एक्सेप्शन है, वो आप समझने की बात, वो अलग बात है, वो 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 पॉइंट नहीं मेरा पहले ले लीजिए ना जब आप आपने सवाल किया।
केंद्र में बीजेपी की सरकार थी, यूपी में पूर्ण बहुमत की सरकार थी, वहां किराना जीते, वो वहां क्या हुआ? ये सिर्फ बहाना नहीं है क्या? आप कर लेते दोनों, जो परिवार है क्यों उजड़ा?
मैं ये कहना चाहता हूँ, अभी एक साथी ने बात कही थी इनेलो तो ख़त्म है, ये है गुंडा पार्टी है, ये बात। मैं ये कहना चाहता हूँ इस तरह के व्याख्यान जब रिजल्ट को हम विश्लेषण करते हैं, इस तरह की बातों का कोई, कोई उचित नहीं है और ये बिल्कुल निम्न स्तर की बात है, क्योंकि कंपेन, कंपेन भी ऐसा नहीं, नहीं कंपेन में भी ऐसा भ्रम फैलाया गया, कंपेन में भ्रम फैलाया गया।
लेकिन ये भविष्य को बताने वाला चुनाव है, इसलिए चर्चाएं हो रही हैं। देखिए देखिए देखिए, जब जब हम चर्चा कर रहे हैं तो इसका उद्देश्य यही है कि आने वाले समय लोकसभा चुनाव भी है, जींद उपचुनाव आपकी पार्टी ने भी सेमीफाइनल माना, जींद को राजधानी बनाने की बात क्यों कही गई?
बिल्कुल हम हमारी जो हमारी देखिए
कंडेला गांव के लोगों से माफी क्यों मांगी गई?
नहीं देखिए नहीं ये पॉइंट नहीं होता।
ताकि वोट मिले ना।
अगर कहीं किसी मतदाता को ये लगता है कोई नाराजगी है तो हर पार्टी करते है, करना चाहिए, इसमें कोई गलती है तो माननी भी चाहिए, इसमें कोई बुरी बात। मैं ये कहना चाहता हूँ हमारा एक साधारण किसान का बेटा था और दूसरी तरफ बड़े बड़े दिग्गज, चाहे कांग्रेस पार्टी का लगाओ चाहे दूसरी पार्टी, दूसरी जेजेपी की बात हम कर रहे हैं, वो बड़े परिवार का बड़े घराने का बेटा था, वो डायरेक्ट कंटेस्ट में, उसका फर्क पड़ता है, वो पोलराइजेशन होती है, ये कारण है और कोई कारण नहीं है इसका। अदरवाइज हमारी नीतियों, अगर नीतियों की बात है, हमारी पार्टी के संगठन की बात है, बिल्कुल
नहीं, आप किसकी वजह से पीछे जा रहे हैं ये बता दीजिए। चलिए हारे तो मैं नहीं कहूंगा, किस क्या कारण मानते हैं किसकी वजह से पीछे जा रही है? जेजेपी की वजह से।
नहीं, अकेले जेजेपी की बात नहीं होती, और भी होता है, जैसे जो चकाचौंध थी इलेक्शन की, हाई प्रोफाइल।
रणदीप सुरजेवाला कहते हैं जो अपनी दादी दादा का नहीं हुआ वो आम जनता का जींदवासियों को क्या होगा।
देखिए, रणदीप सुरजेवाला कहते हैं दादा दादी का नहीं हुआ, रणजीत, रणदीप सुरजेवाला कहता था मैं जींद का हूँ, वो जींद का ही नहीं हुआ, जनता ने बता दिया कि भी कहाँ से जींद के हो आप। जो हाल जनता ने रणदीप सुरजेवाला का कर दिया है, तीसरे नंबर पर लाके बिठा दिया है।
जींद का होने से दादा दादी के साथ होने का तो संबंध ही नहीं बनता।
और जेजेपी पार्टी,
आपका एग्जाम्पल ही गलत है, आपका एग्जाम्पल ही गलत।
नहीं, आप एग्जाम्पल पारिवारिक चुनाव के अंदर पारिवारिक, पारिवारिक कहां से आ गया?
आप एक बात पारिवारिक हो रही है कि एक व्यक्ति अपने दादा दादी का नहीं हुआ, सरेआम सबको पता है कि वो दादा दादी का नहीं हुआ, आप कह रहे हो जींद का नहीं हुआ।
चुनाव के अंदर परिवार कहां से आ गया?
क्यों ना है सर, वीडियो सोशल मीडिया पर वीडियो आ रहे थे, तीन दिन महत्वपूर्ण थे प्रचार के। उस दिन एक तरफ जहां जो है नैना चौटाला भरी महफिल में आंसू उनके आ गए थे, भावुक हो गई थी, क्यों ना कहे परिवार की बात?
मैं मानता हूं, ये मानता हूं मैं, कुछ नेताओं ने अपने नीचे बिल्कुल एक सीमा होती है, सीमा से भी नीचे गिर के प्रचार किया है दादा दादी, दादी का, पर बिल्कुल ये नीचे बिल्कुल सीमा लाइन से नीचे गिर के प्रचार किया है।
हाँ, जैसे भारतीय जनता पार्टी ने, देखिए ये बिल्कुल इनकी बात से मैं सहमत हूं, बिल्कुल नीचे गिर करके प्रचार। आप ये देखिए चुनाव के समय में जींद बाई इलेक्शन में सीबीआई के छापे लग रहे हैं कांग्रेस नेताओं के घरों में, तो इससे ज्यादा मशीनरी का कैसे कोई दुरुपयोग करेगा?
ऐसा देखें, मैं कहता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने या आईएनएलडी पार्टी ने इतना नीचे गिर के प्रचार किया है जेजेपी को हराने के लिए।
इनेलो से जवाब लेंगे। जयदीप के पास चलते हैं, कुछ जानकारी जरूर दे पा रहे होंगे। जयदीप, क्या जानकारी है फिलहाल आपके पास?
जी बिल्कुल, देखिएगा अभी जो है पाँच राउंड की काउंटिंग है वो खत्म हो चुकी है, छठे राउंड की जो काउंटिंग है वो शुरू हो गई है और बीजेपी का जो वोट मार्जिन है वो लगातार बढ़ रहा है। सत्तावन सौ से ज़्यादा का जो है वोट मार्जिन हो गया है। कुल अभी जो बीजेपी प्रत्याशी है कृष्ण मिड्डा, इक्कीस हज़ार से ज़्यादा वोट उनको मिले हैं और दूसरे नंबर पर जो है दिग्विजय चौटाला है, साढ़े पंद्रह हज़ार से ज़्यादा उनके पास वोट है। उसके अलावा तीसरे पर कांग्रेस, उसके बाद एलएसपी, फिर आईएनएलडी, पाँचवें स्थान पर आईएनएलडी है, चौथे पर एलएसपी है, कांग्रेस तीसरे पर है। और जिस तरीके से अभी ये पाँच राउंड हुए हैं, अगले पाँच राउंड जो हैं वो और जो शहरी बूथ है उनके ही अगले पाँच राउंड, तो बिल्कुल माना जा रहा है कि बीजेपी की लीड बढ़ सकती है, दस हज़ार के करीब ये लीड हो सकती है जब ये अगले पाँच राउंड खुलेंगे, या उससे ज़्यादा भी जो मार्जिन है अगले पाँच राउंड में वो जा सकता है। उसके बाद जो है ये लीड थोड़ी अगर नीचे आएगी तो जो आखिरी के तीन राउंड है वहाँ पर जो है जो जो ग्रामीण बूथ हैं जब उनकी काउंटिंग होगी तीसरे नंबर पर, तब ये हो सकता है ये लीड थोड़ी नीचे आए, वरना बीजेपी लगातार जो है बढ़त बना रही है। अभी शहर के दो ही जो बूथ है उनकी काउंटिंग कंप्लीट हुई है, शहर के जो दो बूथ दो, दो काउंटिंग सेंटर थे उनकी कंप्लीट हुई है। अभी जो है चार और बाकी हैं, तीन और बाकी हैं। जब दस के बाद जो है तब ग्रामीण क्षेत्र में जाएंगे, तब ये लीड कम हो सकती है, वरना जो पांच जो राउंड होने वाले आने वाले उसमें जो है बीजेपी लगातार बढ़त बनाने की संभावना है। जिस तरीके से पहले दो राउंड में शहरी राउंड जो शहरी क्षेत्र के राउंड थे तो उसमें बीजेपी ने बढ़त बनाई, तो आने वाले राउंड में बीजेपी बढ़त बना सकती है। जी।
पांच से सात हजार लीड बीजेपी की हो चुकी है, लेकिन सवाल फिर आपसे बनता है, जाना बीजेपी के पास था लेकिन फिर से सवाल आपसे बनता है सर, पांचवें नंबर पर चले गए एलएसपी, देखिए वो सर खुश होंगे आप? खुश है वो?
देखिए ये अभी तो चलो कौन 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 से नंबर पे फाइनल रिजल्ट आएगा जब बात होगी, ठीक है, लीड ऊपर नीचे होंगी, अभी भी आठ आठ राउंड बाकी हैं। तो मेरा ये कहना था, जो एक अभी नैन साहब ने ये बात कही कि इनेलो और कांग्रेस ने निम्न स्तर पे जाके प्रचार किया, मैं इस बात का सीधा जवाब यही दूंगा, निम्न स्तर का किसने किया? प्रदेश की जनता ने देखा है। एक पार्टी से गठबंधन होता है, उसी दिन जो एक फरलो एक प्रिजनर का राइट होता है, सैंक्शन थी वो जो जो फरलो, उसको रिजेक्ट करवा दिया जाता है, पहले कंडीशन लगवाई जाती है। और इतना ही नहीं, जो जो अस्सी साल का जो एक प्रिजनर है उसको रात को हॉस्पिटल में एडमिट था, रात को हॉस्पिटल से उठा के जेल में भिजवा दिया जाता है। इससे ज़्यादा निम्न स्तर नहीं होता।
जो आरोप प्रत्यारोप है ये शुरू से लेकर अब तक ही जब नतीजे आ रहे हैं तब भी लगी रहे हैं, लेकिन देखिए किस तरह से कद बढ़ता जा रहा है कृष्ण मिड्डा का। अब पांचवें राउंड की जो वोटिंग है वो खत्म हो चुकी है और इसमें आप देख सकते हैं किस तरह से जो है कृष्ण मिड्डा जो है सबसे बड़े आपको दिखाई देंगे। उसके बाद नाम आता है दिग्विजय चौटाला का, जेजेपी से समर्थन, निर्दलीय विधायक है वैसे, लेकिन जेजेपी के ही मान लीजिए। आम आदमी पार्टी से इनको समर्थन भी मिला, खुले तौर पर बड़ी रैली की गई, उसके बावजूद दूसरे नंबर पर आना कई सवाल खड़े करता है, इन पर भी चर्चा होगी। रणदीप सुरजेवाला, वैसे अगर बात करें कांग्रेस में इनका बहुत बड़ा कद है, लेकिन यहाँ पर बहुत छोटा कद दिखाई दे रहा है तीसरे नंबर पर। चौथे नंबर पर एलएसपी और पांचवें पर इनेलो पार्टी। अब जाते हैं बीजेपी के पास। अभी से आरोप लगने शुरू हो चुके हैं। एक बार फिर से वही कहूंगा जैसे कि कांग्रेस ने आरोप लगाए हैं कि आप जो है इस तरह का प्रचार करते नजर आए, वो प्रचार नहीं बल्कि सत्ता का दुरुपयोग था। आपने जो काम साढ़े चार साल में नहीं कराया वो आप करवाने लग गए। इसके पीछे जो बातें हैं वो क्यों कही जा रही है?
देखिए, विपक्ष के लोग कहेंगे इनकी हार है, ये बेचारे और क्या।
सीबीआई के छापे मरवाए गए।
सीबीआई एक स्वतंत्र एजेंसी है, वो अपना स्वतंत्रता से काम करती है, उसमें कोई सरकार की इंटरफेरेंस नहीं है। और मैं ये भी कहूँगा कि ये चुनाव बहुत कुछ संदेश राजनीतिक देके जाएगा। अब आप जेजेपी का देख लीजिए, जो वोट मिल रही है अकेली जेजेपी की थोड़ी है, वहाँ के मुख्यमंत्री यहाँ गोडे ढाके पड़े रहे, ये आम आदमी पार्टी की वोट भी इनके साथ है, वो भी है। और कहीं ना कहीं कांग्रेस ने अपना अनुमान यहाँ से लगा लिया है कि इतना बड़ा नेता उतारने के बाद भी हम कुछ ले नहीं पाए, तो आने वाला भविष्य उनको पता लग गया। और जेजेपी जो इतनी छलांगे लगा रही थी, जो अपने आप को चौधरी देवीलाल मानने लग गए थे, उनको भी अपना पता लग जाएगा स्तर के हम कहाँ खड़े हैं। ये और ये जीत माननीय मनोहर लाल जी के विकास की जीत है और जनता के भरोसे की जीत है।
कमलकांत गोरे साहब, एलएसपी की बात कर ले, चौथे नंबर पर है, अच्छे वोट भी मिले होंगे हम ये कह सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद बीजेपी आगे जा रही है। कहा यह जा रहा था कि एलएसपी अगर वोट काटती है बीजेपी की तो उसे नुकसान होगा। ये दोनों ही अच्छी स्थिति में क्यों नजर आते हैं?
देखिए, एलएसपी को इतने ज्यादा वोट नहीं है और एलएसपी का फैक्टर जो है वो अगर बीजेपी का वोट काटता है तो बीजेपी को फायदा भी करता है। वो दो धारी उस तरह की तलवार है जो एक तरफ से बीजेपी के पक्ष में वोट को कंसोलिडेट भी करता है। जब वो जातिवाद की बात करते हैं या आरक्षण की बात करते हैं तो वो कंप्लीटली अगर साफ-साफ कहें तो जाट नॉन जाट में जब वो पूरे समाज को बांटते हैं तो उसका फायदा जो है कहीं, क्योंकि बीजेपी बड़ी पार्टी है, उसकी सत्ता में आने की उम्मीद है, तो वो वोट जो है वो एलएसपी के पक्ष में कंसोलिडेट नहीं होता है, वो वोट जो है वो बीजेपी के पक्ष में कंसोलिडेट होता है। इनको भी उसमें से कुछ वोट मिल जाता है। तो दोनों ही फैक्टर होते हैं, इनका अपना लाभ भी होता है और ये बीजेपी को भी उसी के माध्यम से लाभ पहुंचाते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली वोटर ये सोचता है कि सत्ता अगर हमको हराना ही है उस समुदाय के वोटर, अ, अ, कैंडिडेट को, तो हम वोट डालें किसको, तो वो बीजेपी ही नजर आती है। तो एलएसपी एक जो है वो दो धारी तलवार है, ये जितना शोर करेंगे इनको भी उतना वोट मिलेगा और ये बीजेपी को भी उतना वोट दिलवाएंगे।
बीजेपी को फायदा नुकसान, लेकिन यहाँ तो लग रहा है कि फायदा ही पहुंचा रहे हैं आप।
ऐसा है कमल जी, हम ना तो बीजेपी को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, ना जेजेपी को, किसी को नहीं फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। और इस चुनाव के बाद जो by election है, by election सरकार जो है वो हर तरह के हथकंडे अपनाती है, शाम दाम दंड भेद। जो नहीं, वो मीडिया सबके सामने ही है।
क्या अपनाया गया है ऐसा बताइए आप? क्या किया गया ऐसा? क्या किया गया है
क्या क्या क्या
आप कोई एक
ऐसा? क्या किया है?
नहीं नहीं, बीजेपी ने क्या क्या नहीं किया। गाड़ियां जो है दूसरी पार्टियों की जो है नाके पर रोके रखी हैं हम, हमारी जो है।
क्या था उन गाड़ियों में? आपकी गाड़ी में कुछ था क्या ऐसा?
कुछ भी नहीं था।
तो फिर क्यों, उससे क्या फर्क पड़ता है?
चेकिंग के नाम पर, चेकिंग के नाम पर हमारे वर्करों की गाड़ियां जो है हर, हर, हर जगह।
इनकी गाड़ियों में शराब मिली, भारतीय जनता पार्टी की गाड़ियों में शराब मिली, गाड़ियों में था बिल्कुल।
बहुत बड़ा आरोप है अपने आप में।
क्या क्या आरोप है बताइए?
शराब मिले गाड़ियों में?
इनके भारतीय जनता पार्टी ने खुल करके वहां, मैं आपको जैसे पहले बताया है, बीजेपी ने खुलकर सत्ता का वहां पर पूरा जितना ये दुरुपयोग कर सकते थे इन्होंने किया, अपनी पावर बूस्टिंग इन्होंने की, इन्होंने लोगों को हर तरह से लालच और लोभन दिया और फिर उसके बावजूद भी लोगों के अंदर एक बात।
ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद आएंगे। और बड़ा आरोप एक बार फिर से लगाया गया है कि शराब मिली आपकी गाड़ियों में, इसका भी जवाब लेंगे। नतीजे लगातार सामने आ रहे हैं, आप ठीक टेलीविजन के सामने ही बैठे रहिएगा क्योंकि कुछ ही देर बाद तस्वीर साफ हो सकती है। लगातार जो है वोटिंग जो हुई थी उसके जो गिनती है वोटों की वो लगातार जारी है और पांच राउंड खत्म हो चुके हैं, छठा राउंड शुरू हो चुका है। शहरी वोट भी गिने जा रहे हैं, ग्रामीण वोट भी गिने जा रहे हैं और कुछ भी हो सकता है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए सटीक जानकारी के लिए Khabrain Abhi Tak.
है प्रचंड बोले मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। आन बान शान या की जान का हो दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो। है प्रचंड।
वेदर रिपोर्ट के सह प्रायोजक हैं डॉक्टर ऑर्थो एंड।